स्टूडियो में एक गाना बनाने के लिए कितना खर्च होता है या कितना वक्त लगता है या क्या प्रोसेस है अपना गाना स्टूडियो में बनवाने के लिए, ये पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि क्या प्रोसेस होता है स्टूडियो वालों का, प्रोफेशनल हो या फिर वो कोई होम स्टूडियो ही चला रहा हो। जैसे कि हमारा S P W studios है, इसमें आप में से कई लोगों ने ये चाहत जताई कि वो गाने बनवाना चाहते हैं, तो प्रोसेस शायद उनको थोड़ा नहीं मालूम था, इस वजह से जो चार्जेस हैं उनको लेके थोड़े से विरोधाभास भी हुए कि इतना चार्ज क्यों है, कैसे क्या है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको प्रोसेस और क्या क्या होता है वो बताने जा रहा हूं, ताकि किसी भी स्टूडियो वाले से अगर आप करवाते हैं तो आपको अंदाज़ा हो कि कैसे गाना बनता है।
मेरी जिंदगी का सिंगार है Mera Yaar Tu, मेरा प्यार तू, तू ही आशिकी तू बहार है।
हर संगीतकार के मन की इच्छा है आज की ये कि उसको अपना गाना बनवाना है, स्टूडियो में रिकॉर्ड करवाना है और प्रॉपरली अच्छे से मिक्स्ड हो, अच्छा सा Music हो, पीछे से यूट्यूब पे डाला जाए, उसका एक Music वीडियो बने जिसमें वो अच्छी अच्छी लोकेशन पर उसका अच्छा सा वीडियो शॉट हो, एक कहानी हो, उसमें एक्टर एक्ट्रेसेस हों, है ना। ये उसका ख्वाब है आज के हर कलाकार का जो भी इस लाइन में उतरा है, क्योंकि इतनी चमक धमक है, क्योंकि इतना एक्सपोजर है, क्योंकि ऐसे प्लेटफॉर्म्स हमारे पास अवेलेबल है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, जहां हम चाहते हैं कि हमारा गाना जाए और हम प्रोफेशनली बनवाना चाहते हैं। तो मैं एक आम इंसान, एक लेमैन की तमन्ना पर आज बात करने जा रहा हूं, क्योंकि उसे नहीं मालूम होता है। जो प्रोफेशनली इस सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ है, जो स्टूडियो वर्क को जानता है, उसे तो मालूम है कि इसमें कितनी मेहनत, कितना वर्क और क्या क्या, कितने लोग इन्वॉल्व होते हैं और कितना लंबा प्रोसेस है, पर एक लेमैन को नहीं मालूम है। इसीलिए आज मैं बताने जा रहा हूं कि कैसे आप एक गाना बनवा सकते हैं और उसमें क्या क्या प्रोसेस होता है। देखिए, सबसे पहले तो जैसे ही आप मुझसे संपर्क करते हैं कि भाई आ, हमें एक गाना बनवाना है, तो उसका मतलब क्या क्या है, गाने में क्या क्या होना चाहिए। आपके पास उस गाने के शब्द होने चाहिए, आपके पास उस गाने की धुन होनी चाहिए और आपके पास एक सिंगर होना चाहिए। मिनिमम ये तीन चीज़ें तो ज़रूरी ही हैं, इनके बगैर गाना बन ही नहीं सकता। जाहिर सी बात है, अगर आपके पास गाने वाला नहीं है, आपके पास धुन नहीं है और शब्द नहीं है, तो एक गीत कैसे बनेगा, है ना। अब जाहिर बात है कि जब आप मेरे पास आए हैं, आपने कहा है कि मुझे एक गीत बनवाना है, मैं आपसे सबसे पहला सवाल यही पूछता हूं, गीत किसका लिखा हुआ है? आप बोलते हैं कि भाई मेरा ही लिखा है, मैंने ही धुन बनाई है, आप मुझे बस ये बता दीजिए कि इसको रिकॉर्ड कैसे करना है और अच्छा से इसके पीछे का Music कैसे बनेगा। अब हम सबसे पहले ये समझें, उसके पीछे जो Music बजता है उसे हम टेक्निकल भाषा में कहते हैं उसका ट्रैक बनाना। अगर आप किसी से कहते हैं कि भाई हमें इसका गाने का ट्रैक बनवाना है, यानी ट्रैक क्या होता है, जैसे कि कराओके होता है, आपने सुना है, जिसमें वोकल्स नहीं होती है, सिर्फ पीछे का Music होता है, यानी जो भी साज उसमें बजेंगे या जो भी धुन बजेगी वो जिस जिस इंस्ट्रूमेंट पे बज रही है वो, और उसका एक स्ट्रक्चर होता है कि पहले स्थायी आएगा, फिर अंतरा आएगा, Music आएगा, या स्टार्टिंग में Music है या बाद में Music है या बीच में ओवरलैप है, कैसे क्या है, तो उसे हम कहते हैं स्टूडियो की भाषा में ट्रैक बनाना।
तो जब आप हमारे पास आते हैं तो हम आपके गाने का ट्रैक बनाते हैं। अब वो ट्रैक किस किस प्रकार से बन सकता है, कई सारे इंस्ट्रूमेंट्स उसमें यूज़ होते हैं, जैसे कि कीबोर्ड जिसका इस्तेमाल जो है किस किस प्रकार से होता है। कीबोर्ड एक मिडी कीबोर्ड भी होता है। आपने नॉर्मल कीबोर्ड्स तो देखे होंगे जो सिंथेसाइजर होते हैं, वो आपने प्रोग्राम्स में देखे हैं, लाइव देखे हैं, लेकिन स्टूडियो में इस्तेमाल होने वाला जो कीबोर्ड होता है उसे हम कहते हैं मिडी कीबोर्ड। मिडी कीबोर्ड क्या काम करता है? मिडी कीबोर्ड्स के ज़रिए आप कोई सा भी इंस्ट्रूमेंट आप बजा सकते हैं और उसकी आवाज़ आपको मिल जाती है। और वो कैसे मिलती है? जिस सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल करते हैं उसे कहते हैं डॉ, है ना। आपका जहाँ पे डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन इसका फुल फॉर्म है। उसमें क्या होता है, कोई से भी सॉफ्टवेयर हो सकता है, जैसे एफ एल स्टूडियो है, जैसे ऑडेसिटी है, जैसे लॉजिक है, है ना। लॉजिक स्पेशली जो है एप्पल का है, एबल्टन लाइव है, ये कुछ डॉ हैं यानी डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन है, वो सॉफ्टवेयर्स हैं, रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर्स भी इनको कहा जाता है। इनमें कनेक्ट होता है, वो आपके कंप्यूटर से कनेक्ट होता है केबल के थ्रू, और उसमें प्लगइन्स होते हैं। अब प्लगइन्स आपको मैं अगर यूं समझाऊं कि आपके इंस्ट्रूमेंट्स की आवाज़ें अलग अलग और अलग अलग इफेक्ट्स, जैसे कि आपकी Vocal में रिवर्ब देना हो, जैसे कि आपके गाने में इको, डिले, ये सारी चीज़ें होती हैं। और इसमें कई सारी और भी चीज़ें होती हैं। आपकी वॉइस में जो एडिटिंग है उसमें ई क्यू होता है, है ना, यानी आपकी आवाज़ में बेस डालना है, कम करना है, या जो सराउंड साउंड है उसको हटाना है, क्या नहीं करना है, किस माइक पे रिकॉर्ड हुआ है तो उस अनुसार अलग ई क्यू होगा, हर आवाज़ के अनुसार अलग ई क्यू होता है। तो ये सारी चीज़ें उस डॉ में होती हैं, उस सॉफ्टवेयर में होती हैं। और उस कीबोर्ड के जरिए आपको अगर बांसुरी बजानी है तो वहां पे बांसुरी का साउंड सेलेक्ट कीजिए, बांसुरी बज जाएगी। आपको तबला बजाना है, तबला बज जाएगा। तो कई लोग क्या हैं, इस प्रकार से ट्रैक बनाते हैं मिडी के थ्रू और लूप्स के थ्रू। इंटरनेट पे लूप्स अवेलेबल होते हैं, तबले के ठेके के लूप्स मिल गए, उनको कट कर करके चिपका के बना दिया जाता है। एक ये ढंग होता है और एक होता है लाइव बजवाना, यानी जैसे माइक्रोफोन से लाइव रिकॉर्ड होगा, तबला होगा तो लाइव होगा, फ्लूट होगी तो लाइव होगी। ये एक प्रोसेस है स्टूडियो में चीज़ें रिकॉर्ड करने का। उसके बाद उससे ही आपका ट्रैक बनता है। अब ट्रैक में एक होता है अरेंजमेंट, तो एक आदमी जो वो सारा काम करता है उसे कहते हैं अरेंजर, और दूसरा आदमी जो सारे प्लगइन्स इस्तेमाल करता है और आपको कौन सा इंस्ट्रूमेंट कहाँ देना है, किस इंटेंसिटी में चाहिए, उसका साउंड किस प्रकार से होगा, आपकी वॉइस में जो है चेंजेस अगर करने हैं, उसको एडिटिंग करनी है तो वो क्या होगा। तो ये जो पूरा का पूरा काम आता है ये प्रोडक्शन का काम है, ये Music प्रोडक्शन के अंदर आता है और वो कहलाता है Music प्रोड्यूसर। तो अगर कभी कभार ये भी होता है कि जो Music प्रोड्यूसर है वही अरेंजर भी है, Music अरेंजमेंट भी उसी का है। अरेंजमेंट बेसिकली क्या होता है, कौन सी फाइल कहाँ लगानी है, कहाँ से क्या आएगा, कंप्यूटर पे टेक्निकली सारा काम है ना, और वही प्रोडक्शन का काम भी उसी के अंदर आता है। तो वो सारे दोनों जो हैं आपके एक ही आदमी कर भी सकता है। एक आदमी होता है रिकॉर्डिस्ट, जो आपकी वो सारी रिकॉर्डिंग करेगा, किस सिचुएशन में आपने रिकॉर्ड करी। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप जानें कि इतने सारे लोग एक रिकॉर्डिंग में इन्वॉल्व होते हैं, तो जाहिर बात है चार्ज जो है उसी अनुसार होता है। अगर आपको लग रहा है कि एक गाना बनवाना मतलब सौ दो सौ डेढ़ सौ रुपये का काम है, तो आप बहुत ज़्यादा गलत हैं। ये गाना महंगा काम है, इसीलिए मैंने पहले ही कहा है, पहले पिछले वाले वीडियो में भी बताया था, अगर आपको गाना बनवाना है तो थोड़ा खर्च आपको करना पड़ेगा।
आप कहीं और बैठे हैं, मैं udaipur राजस्थान में हूँ, आपका गाना बना रहा हूँ, तो आपको ज़्यादा चार्ज पे करना है ऐसा कुछ नहीं है। आप यहाँ भी करेंगे तब भी चार्ज उतना ही लगेगा, लेकिन हाँ मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है क्योंकि आप वहाँ से अपना ऑडियो भेजेंगे। अब जाहिर बात है या तो आप उदयपुर आइए अपना ऑडियो देने हमें, यहाँ पर हम आपकी रिकॉर्डिंग करेंगे प्रॉपरली, या फिर आप आपके शहर से कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग करके हमें अच्छे से भेजते हैं, हम आपको पूरा ट्रैक तैयार करके भेज देंगे, उस ट्रैक को आप हेडफोन पे सुन के गा देंगे, है ना। तो सबसे पहले कैसे, अब रिकॉर्डिंग कैसे कैसे होती है, इसमें एक और इस्तेमाल होता है मेट्रोनोम। मेट्रोनोम पे ही सारी की सारी चीज़ें गाई बजाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि मेट्रोनोम आपको एक यूनिवर्सल लय दे देता है, और बाय यूनिवर्सल I mean कि आप कोई सा भी कलाकार यहाँ बैठा है या विदेश में बैठा है, वो अगर आपने उसको अपना गाना भेजा है कि भाई इसमें आप बांसुरी बजा दीजिए, तो उसको लय अलग ना होता के लय यानी उसकी स्पीड जो है वो अलग ना हो। आपने कह दिया एक सौ तीस के मेट्रोनोम पे, एक सौ तीस के बी पी एम पे आप बजा के भेज दीजिए, वो बजा के भेजता है तो यहाँ अरेंज करना बड़ा आसान हो जाता है। तो ये एक, एक चीज़ है जो आपको समझनी होती है कि इसमें रिकॉर्डिस्ट होता है, इसमें Music प्रोड्यूसर होता है, एक अरेंजर होता है, और Music डायरेक्शन अलग होता है। कहाँ कौन सी चीज़ लगेगी। आपने कॉम्पोजिशन और शब्द तो कर दिया, आपने गा, गाना भी आप गा देंगे, लेकिन म्यूजिक डायरेक्टर अलग होगा जो बताएगा कि यहाँ पे ये इंस्ट्रूमेंट आएगा, यहाँ ये Music देना है, यहाँ ऐसा देना है। तो ये इतने सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। फिर स्टूडियो चार्ज होता है अलग अलग। आप स्टूडियो का टाइम ले रहे हैं, वहाँ दो घंटा आपने रिकॉर्डिंग ली है, है ना, तो आप देखिए दो घंटा स्टूडियो सिर्फ आपके लिए बुकड है, तो स्टूडियो चार्ज अलग लगता है इसमें। फिर आप देखिए कि इक्विपमेंट्स कौन कौन से यूज़ होते हैं, तो आपने देखा एक नॉर्मल लैपटॉप यूज़ होता है, इसमें स्पीकर्स यूज़ होते हैं जिनको हम कहते हैं स्टूडियो मॉनिटर्स, है ना। वो भी स्टूडियो मॉनिटर्स कोई नॉर्मल स्पीकर्स नहीं होते हैं, स्टूडियो मॉनिटर्स वो होते हैं जो आपको रॉ साउंड देते हैं, जैसा आपने रिकॉर्ड किया वैसा। स्टूडियो मॉनिटर्स में खुद की कोई इफेक्ट नहीं होती है, है ना। अगर आप देखें नॉर्मल स्पीकर्स होते हैं उनमें खुद का बेस होगा, खुद का ट्रेबल होगा, वो आपको सेट करना पड़ेगा। स्टूडियो मॉनिटर्स में ऐसा नहीं होता है, है ना। तो आपने देखा एस पी डब्ल्यू में हम हमने जो स्टूडियो खोला उसमें हमने एडम के स्पीकर्स रख रखे हैं, काफ़ी महंगे और काफ़ी अच्छे स्पीकर्स हैं वो। हम जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं रिकॉर्डिंग के लिए वो कंडेंसर माइक है, और कंडेंसर माइक में ही हम स्टूडियो रिकॉर्डिंग करते हैं। और इंस्ट्रूमेंट्स के लिए अलग अलग माइक्स आते हैं, डायनेमिक माइक्स आते हैं, तो हम उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर आप देख सकते हैं एक मशीन जो मैंने आपको पिछली बार बताई थी, ऑडियो इंटरफेस जिसको हम कहते हैं। इंटरफेस क्या हो गया, आपका ऑडियो जो है वो लैपटॉप में रिकॉर्ड होगा किसके थ्रू, तो वो ऑडियो इंटरफेस है, जिसको नॉर्मल भाषा में साउंड कार्ड भी कहा जाता है। लेकिन साउंड कार्ड बहुत छोटी चीज़ होती है, जब वो बड़े पैमाने पे चली जाती है तो वो ऑडियो इंटरफेसेस अलग अलग हो जाते हैं। तो आपने देखा हम लोग ऑडियो इंटरफेस यूज़ कर रहे हैं अच्छा वाला, ऐसे ही कई सारे ऑडियो इंटरफेसेस आते हैं जिसमें छोटा इनपुट भी होते हैं, ज़्यादा इनपुट्स भी होते हैं, तो हम ज़्यादा इनपुट्स वाला इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसी तरह से अलग अलग चीज़ें होती हैं, है ना। अब कोई बड़े लेवल पर करता है तो और अच्छा आईमैक उसके पास होगा, एप्पल का उसने कंप्यूटर या लैपटॉप ले रखा है तो उसमें आप वो लॉजिक प्रो का इस्तेमाल करता है, वो और ज़्यादा महंगा सॉफ्टवेयर। ये सॉफ्टवेयर्स भी सारे महंगे होते हैं, जो प्लगइन्स जो इंस्ट्रूमेंट्स आप ले रहे हैं वो सारे बहुत महंगे होते हैं।
तो ये सारी चीज़ें स्टूडियो में काफ़ी खर्च का काम होता है। फिर साउंड प्रूफिंग होती है स्टूडियो में, आप जहाँ बैठे हैं वहाँ पे कोई दूसरा साउंड क्लैश ना करे, है ना। तो ये तो रही खाली ऑडियो की बात। अब आप हमसे ये अगर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इस गाने का आप वीडियो भी बना दीजिए, तो वीडियो में भी अलग एडिटिंग होती है। अच्छा, ऑडियो की अभी तो मैंने आपको एक एडिटिंग बताई नहीं, इसमें मिक्सिंग और मास्टरिंग ये भी एक चीज़ होती है। मिक्सिंग क्या होता है, इतने सारे ट्रैक्स बनते हैं, आपका Vocal है जो आपने पहले मेट्रोनोम पे गाया है, फिर इसमें पीछे तबला चल रहा है या गिटार चल रहा है, कीबोर्ड चल रहा है, फिर कीबोर्ड में भी अलग अलग चीज़ें होती है, कीबोर्ड से स्ट्रिंग्स बजती हैं, पैड्स बजते हैं, उसमें अलग अलग पियानो बजेगा या कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट आपने लिया, फ्लूट लिया वो अलग बजा, बांसुरी अलग बजी या फिर वायलिन अलग बजा। तो आप देख रहे हैं इतने सारे ट्रैक्स हो गए। तो इनकी वॉल्यूम लेवल मिक्स करना, यानी कौन सी वॉल्यूम कितनी जाएगी, कौन से इंस्ट्रूमेंट्स में क्या इफेक्ट आएगा और किसका साउंड कैसा आएगा, इसे कहते हैं मिक्सिंग। और जब ये सारे ट्रैक्स की मिक्सिंग होती है फिर इसकी होती है मास्टरिंग, जिसमें क्या है वॉल्यूम ओवरऑल कैसा सुनाई देगा। फिर ये जो पूरा का पूरा गाना है नॉर्मल स्पीकर्स में भी सुना जाता है, नॉर्मल ईयरफोन्स में भी सुना जाता है। क्यों? क्योंकि अब सबके पास तो मॉनिटर्स होते नहीं, किसी के पास नॉर्मल ईयरफोन है, किसी के पास नॉर्मल है स्पीकर है, कार के स्पीकर में कोई सुन रहा है, तो हर जगह इसकी टेस्टिंग होती है। तो आप देखें एक लंबा प्रोसेस होता है एक गाना बनाना, और ये मैंने भी अपने एक्सपीरियंस से जाना है, इसीलिए मैं वही एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि गाना बनाना मतलब इतना नहीं कि दो चार दिन का काम है या जल्दी से जल्दी हो जाता है। It's a long process और बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। हम लोग यहाँ पे गाना बनाते हैं, इतने सारे आर्टिस्ट को हमें बुलाना पड़ता है। यहाँ फ्लूट चाहिए तो वो लाइव चाहिए क्योंकि प्लगइन में वो मज़ा नहीं आ रहा। कीबोर्ड में आप जो टेक्निकली मशीन से निकालते हैं वो हमेशा अच्छा हो ये ज़रूरी नहीं है, है ना। वो कुछ महंगी महंगी अगर आप प्लगइन्स खरीदते हैं वो भी बहुत महंगी महंगी आती हैं, तब जाके उसमें एक ओरिजिनल साउंड आपको थोड़ा बहुत मिल जाता है, लेकिन इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स का नहीं ही मिलता है। इसीलिए आप खुद सर्च कीजिए, आप यूट्यूब पे लिखा कीजिए कि Song मेकिंग, कोई सा भी बॉलीवुड गाना अगर आपको पसंद आ रहा है, आप बस उस गाने के आगे उसकी मेकिंग लिख दीजिए, Song मेकिंग, आपको मालूम चलेगा स्टूडियो में कितनी मेहनत लगती है और कितना लोग उसमें काम करते हैं। तो अगर अब भी आपको हमारे से गाना बनवाना है तो you are most welcome, आप आइए, हमें संपर्क कीजिए, हम आपका गाना बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे, लेकिन उसमें वक्त लगेगा और उसका एक चार्ज होगा निश्चित, जो हम आपको वहीं बताएंगे WHATSAPP पर, ठीक है। तो देखते रहें इसी तरह एस पी डब्ल्यू के वीडियोस को, कुछ ना कुछ मैं आप लोगों के लिए नया लाता रहूँगा, कुछ ना कुछ लोग आप लोगों को बताता रहूँगा जो आपने नहीं जाना है, क्योंकि मैंने कुछ कुछ एक्सपीरियंस लिए हैं तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों तक पहुंचे ताकि आपके पास भी वो तजर्बा हो, वो एक्सपीरियंस हो, ताकि आपका भी काम आसान हो सके, ठीक है। शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें।